बाडमेर अंतराश्री हिंदू परिशद राश्री बजरंग दल के अध्यक्ष डॉक्टर प्रवीन तोगडिया अपनी एक दिवसे यात्रा पर मंगलवार को थार नगरी बाडमेर पहुँचे बाडमेर पहुचने पर तोगडिया के समर्थकों ने बाईक एवं वाहन रेली ने काल कर उनका स्वागत किया अंतराश्री हिंदू परिशद एवं राश्री बजरंग दल के अध्यक्ष डॉक्टर प्रवीन तोगडिया देश भर में आगामी लोगसभाचुनाव से पूर्व अपनी पाठी के गठन को लेकर जन समर्थन मांग रहे हैं इसी क्रम में सिरोही और पाली के बाद डॉक्टर प्रवीन तोगडिया मंगलवार को बाडमेर पहुचे वहां भगवान महावीर टाउन हॉल में उनकी सभा रखी गई जिसको सुनने के लिए कुछ दरजन ही लोग पहुचे लोगों के ना आने से जहां तोगडिया के चेह लडने की गोशना की है बीते दिने यूपी के बिजनोर जिले में इसका एलान करते वी तोगडिया ने जल्धी देश में एक हिंदुत्व सरकार बनाने की बाद भी कही थी कभी भाजपा के लिए वोट की मांग रखने वाले तोगडिया अब भाजपा से अपना रुक दूर कर चुके हैं तोगडिया ने कहा है कि हमने भाजपा को जिताने के लिए कॉंग्रिस को हराया ताकि आयोध्या मंदिर, किसानों के हितो एवं आम जन्ता के लिए भाजपा सरवादिक पार्टी है परन्तु भाजपा सत्ता में आते ही अपने रंग भी खेरने लगी है इस बात से साफ होता है कि हम अब खुद की पार्टी बना कर इन सब को हकीकत में बदलेंगे तोगडिया ने कहा है कि प्रधान मंत्री जब मुख्य मंत्री थे तब रोज फोन करके हमसे बात किया करते थे परन्तु प्रधान मंत्री बनने के बाद उनके पास समय नहीं है झाल